नमस्कार दोस्तों, क्या आप भी अपने बढ़े हुए वजन को कम करने की काफ़ी कोशिश के बाद भी नाकामयाब हो रहे हैं और जानना चाहते हैं कि आप कहाँ गलत जा रहे हैं? तो आज का यह वीडियो आपके लिए ही है, क्योंकि आज हम आपको बताने वाले हैं कुछ ऐसी Common Mistakes जो हम में से ज़्यादातर लोग अपनी weight loss जर्नी में करते हैं और इन्हीं mistakes की वजह से हमारा वजन कम नहीं हो पाता। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल health and money को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए और बेल का आइकॉन प्रेस कर दीजिए। मिस्टेक नंबर वन, अपने ब्रेकफास्ट को स्किप करना। हमने ढेर सारे ऐसे लोगों को देखा है जो वजन को कम करने के लिए अपने सुबह के नाश्ते को स्किप कर देते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। सुबह का ब्रेकफास्ट हमारी इस weight loss जर्नी में काफ़ी इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ब्रेकफास्ट करने से आप पूरा दिन काफ़ी एनर्जेटिक फील करते हैं। साथ ही एक हेल्दी एंड होलसम ब्रेकफास्ट करने से हमें पूरे दिन में कम भूख लगती है, जिसकी वजह से हमारी ओवरऑल कैलोरीज का कंजम्पशन कम हो जाता है। इसके अलावा अमेरिका की एक स्टडी में ये बात भी सामने आई है कि जो लोग ब्रेकफास्ट करते हैं उनका वजन ज़्यादा तेज़ी से कम होता है उन लोगों के मुकाबले जो एक मिथ की वजह से ब्रेकफास्ट को स्किप कर देते हैं। इसीलिए वजन कम करना है तो कभी अपना सुबह का नाश्ता स्किप ना करें। और साथ ही हम सलाह दे रहे हैं कि सुबह अपने ब्रेकफास्ट की शुरुआत प्रोटीन और फाइबर से भरपूर खाने के साथ कीजिए। Mistake number two, liquid calories का सेवन करना। हम में से कई लोग लिक्विड कैलोरीज का कंजम्पशन बहुत ज़्यादा कर लेते हैं, ये सोचकर कि हम ये कंज्यूम करके खाना स्किप कर देंगे, जो कि बिल्कुल गलत है। उल्टा इन लिक्विड ड्रिंक्स में हमारे खाने से तीन गुना ज़्यादा भरपूर मात्रा में कैलोरीज पाई जाती हैं। एक रिसर्च में पाया गया था कि हमारे इंडिया की ज़्यादातर पॉपुलेशन डेली अपना 21% कैलोरी इनटेक इन लिक्विड ड्रिंक्स में से करती है। इसका मतलब आप जो भी कैलोरीज पूरे दिन में इनटेक करते हो उसकी 21% कैलोरीज आप जो खाना खा रहे हैं उसमें से नहीं, बल्कि लिक्विड ड्रिंक्स में से होती है। साथ ही इन ड्रिंक्स में बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा शुगर ऐड की जाती है, जिससे हमारा वज़न कम होने की जगह उल्टा बढ़ने लग जाता है और ना ही इन ड्रिंक्स में से हमें कोई न्यूट्रिएंट्स और विटामिन्स मिलते हैं। इसीलिए अगर आप भी कोई बीवरेजेस जैसे सोडा, आर्टिफिशियल जूसेस या फिर कोई एनर्जी ड्रिंक का कंजम्पशन डेली बेसिस पर कर रहे हैं तो अभी बंद कर दीजिए। इसके बदले आप सिंपल पानी या फिर नींबू पानी या कोई ऐसा ड्रिंक कंजम्पशन कीजिए जो आपको वजन कम करने में मदद करे। ऐसी कौन सी बेवरेजेस पीनी चाहिए weight loss के लिए इस प्रोसेस में जो कि रिफ्रेशिंग के साथ साथ हेल्थ को भी अच्छा रखे, उन पर हमने एक डिटेल वीडियो बनाया है, उसे ज़रूर चेकआउट कीजिए। ये आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। मिस्टेक नंबर थ्री, कार्ब्स को अवॉइड करना। लोगों के बीच में ये सबसे बड़ा कॉमन मिथ है कि अगर हमें वजन को कम करना है तो हमें कार्बोहाइड्रेट्स को अवॉइड करना होगा, यानी इन्हें नहीं खाना चाहिए, जो कि बिल्कुल गलत है। उल्टा कार्बोहाइड्रेट्स तो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं हमारी बॉडी को वर्क करने के लिए। ये हमारी बॉडी में फ्यूल की तरह काम करते हैं। पर अब यहाँ समझना ये है कि दो तरह के कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, जो कि हैं सिंपल और कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स। अब इसमें से सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स को खाना वो हमारी बॉडी के लिए बिल्कुल गलत है, जैसे कि candy, refined white bread, pasta, soda और शुगर जैसी चीज़ें सिंपल कार्बोहाइड्रेट्स में आती हैं। इन सारे खानों में फाइबर की मात्रा बहुत कम होती है, जिसकी वजह से ये हमारे ब्लड शुगर लेवल को भी बढ़ा देते हैं। वहीं दूसरी जगह कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स यानी गुड कार्ब्स जो फाइबर से भरपूर होते हैं, जैसे कि whole wheat, quinoa, potatoes, oatmeal, beans और होल ग्रेन, इनमें कॉम्प्लेक्स कार्ब्स पाए जाते हैं। तो इस तरीके से आप कार्ब्स को समझिए और गुड कार्ब्स को कंज्यूम करिए और बढ़ा दीजिए, जिससे आपको अपने वजन को कम करने में मदद मिलेगी और साथ ही कई और हेल्दी बेनिफिट्स भी मिल सकते हैं। मिस्टेक नंबर फोर, अपने आप को भूखा रखना। अपने वजन को कम करने के लिए खुद को भूख पर रखना सबसे गलत है, जो कि हम में से ढेर सारे लोग करते हैं। जब आप अपने वजन को कम करने की वजह से अचानक से अपने खाने का कंजम्पशन कम कर देते हैं, जिसकी वजह से आपकी बॉडी को ज़रूरी न्यूट्रिएंट्स और विटामिन्स नहीं मिल पाते हैं। इन्हीं विटामिन्स और न्यूट्रिएंट्स के बलबूते पर ही तो हमारी बॉडी काम करती है। और अगर आप अचानक से अपनी बॉडी को ये सारे विटामिन्स देना बंद कर देते हैं तो आपकी बॉडी सारी एनर्जी आपके मसल्स को लूज करके लेने लगती है, जिससे आगे चलकर आपको कई बड़े-बड़े हेल्थ इश्यूज का सामना करना पड़ सकता है। साथ ही भूखा रहकर अगर आपने कुछ वजन कम कर भी लिया तो इस चक्कर में जब आप दोबारा खाना खाना शुरू करेंगे तो आपका वजन बढ़ जाएगा। इसीलिए ऐसा करने की बजाय आप एक हेल्दी डाइट को फॉलो करिए, जिसकी वजह से आप एक हेल्दी लाइफस्टाइल फॉलो कर पाएंगे। साथ ही वजन तो कम होगा ही। मिस्टेक नंबर फाइव, एक अच्छी नींद नहीं लेना। दोस्तों, एक सही और अच्छी नींद हमारी बॉडी के लिए वंडर क्रिएट कर सकती है।
आजकल के इस भाग दौड़ वाले ज़माने में हम में से कई लोग रात को देर देर तक जागते रहते हैं, चाहे वो फिर अपने सोशल मीडिया पर एक्टिव रहने के लिए या फिर बिज वॉचिंग करने के लिए। और आप में से कई लोग देर रात तक अपना काम भी कर रहे होंगे, पर ये सब चीज़ें काफ़ी गलत हैं। अगर आप देर रात तक जागते रहते हैं तो आपकी बॉडी अच्छे से रेस्ट नहीं ले पाती है और आप अपना काम अच्छे से नहीं कर पाते। साथ ही हम आपको बता दें, रात को जब हम सोते हैं उसी वक्त हमारी बॉडी खुद को डिटॉक्स करती है, शरीर में से हार्मफुल टॉक्सिन्स को बाहर निकालती है। साथ ही अगर आप देर रात तक जागते रहते हैं तो आप कैलोरीज का कंजम्पशन भी ज़्यादा ही करते हैं। इसीलिए वज़न कम करना है और साथ ही आपको हमेशा फिट रहना है तो रात को अपने गैजेट्स को साइड रखकर एक अच्छी नींद ज़रूर लीजिए। मिस्टेक नंबर सिक्स, आपके पास वाई का जवाब ना होना, यानी कि सबसे बड़ा मोटिवेशन ना होना। अगर आपको वज़न कम करने के लिए गोल को अचीव करना है तो सबसे पहले आप क्यों करना चाहते हैं वो क्लियर होना चाहिए। Why is very important to achieve any goal in life. अगर आपका वाई क्लियर है ना तो आपके सामने कोई भी एक्सक्यूज आएगा, आप हर एक्सक्यूज को पार कर लेंगे। इस जर्नी को कंप्लीट करने के लिए मोटिवेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपको इस पूरी weight loss जर्नी में कभी भी गिव अप करने का मन करे तो आपने ये क्यों शुरू किया था उसको याद कीजिए। इसके अलावा आप कुछ मोटिवेशनल स्पीकर्स को फॉलो करना शुरू कर दीजिए। समय-समय पर यूट्यूब पर वज़न कम करने के वीडियोस को देखते रहिए, जिससे आपको याद आता रहेगा कि आपको अपना गोल अचीव करना है। उन वीडियोस के लिए आपके पास हमारा ये चैनल तो है ही। इस चैनल में दिए हुए सभी आसान से टिप्स को फॉलो करिए और फिर रिजल्ट देखिए। इसीलिए इस पूरी जर्नी में अपने वाई को मत भूलना। तो दोस्तों, ये थी कुछ Common Mistakes जो हम में से काफ़ी लोग करते हैं अपनी इस वज़न कम करने की जर्नी में। इसके अलावा भी कई दूसरी बातें हैं जो हमसे गलत हो जाती हैं, जिसके कारण इतनी कोशिशें करने के बाद भी हमारा वज़न कम नहीं होता। इसीलिए आपको इस वीडियो का पार्ट टू चाहिए तो कमेंट में पार्ट टू कमेंट करना ना भूलें। साथ ही अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।